हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। K-Cor 5 Tablet एक ऐसी दवा है जिसका इस्तेमाल हृदय रोग से संबंधित छाती में दर्द, एंजाइना को रोकने और इलाज करने के लिए किया जाता है। इसे लेने की सलाह तब दी जाती है जब हृदय की अन्य दवाएं या तो उपयुक्त नहीं होती हैं या काम नहीं करती हैं। यह रक्त वाहिकाओं को चौड़ा करके और दिल में रक्त प्रवाह में सुधार करके एंजाइना के खतरे को कम करता है। K-Cor 5 Tablet खाने के साथ या बिना खाना खाए भी लिया जा सकता है। इसे पानी के साथ पूरा निगला जाना चाहिए। इस दवा को नियमित रूप से और प्रत्येक दिन लगभग एक ही समय पर लें। आपका डॉक्टर निर्णय लेगा कि आपको इस दवा की कितनी खुराक और कितनी बार लेनी चाहिए। यह कितने अच्छे तरीके से काम कर रहा है, इस आधार पर यह समय समय पर बदल सकता है। हमारे डॉक्टर से बात किए बिना इसे लेना बंद न करें क्योंकि अचानक विदड्रॉल से आपके सीने में दर्द दोबारा शुरू हो सकता है। आप धूम्रपान छोड़ना, शराब का सेवन कम करना, अच्छी तरह खाना खाना, नियमित रूप से व्यायाम करना और तनाव प्रबंधन करने जैसे कुछ लाइफस्टाइल में बदलाव लाकर अपने दिल के स्वास्थ्य में सुधार कर सकते हैं। इस दवा का सबसे सामान्य साइड इफेक्ट सिर दर्द है, खासकर इलाज के पहले कुछ दिनों में। यह आमतौर पर एक सप्ताह के भीतर सुधर जाता है। हालांकि बहुत सारे तरल पदार्थ पीने और शराब से परहेज करने से मदद मिल सकती है। अन्य सामान्य साइड इफेक्ट में शामिल हैं चक्कर आना या कमजोरी, मिचली आना और फ्लशिंग, चेहरे, कान, गर्दन और शरीर में गर्माहट का एहसास। अगर आप इनसे परेशान हैं या इनमें कोई सुधार नहीं हो रहा है तो अपने डॉक्टर को बताएं कि K-Cor 5 Tablet कुछ लोगों के लिए अच्छा नहीं होता है। यदि आपको पहले कभी लो ब्लड प्रेशर या हार्ट फेलियर की समस्या रही है तो अपने डॉक्टर को बताएं। आप जो भी दवाएं ले रहे हैं उसके बारे में डॉक्टर को बताएं क्योंकि इस दवा से कुछ प्रभाव हो सकते हैं। आपको इस दवा के साथ इरेक्टाइल डिस्फंक्शन, नपुंसकता के लिए कोई अन्य दवा नहीं लेनी चाहिए। K-Cor 5 Tablet को आमतौर पर गर्भावस्था या स्तनपान के दौरान नहीं दिया जाता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।